हेलो गाइस, नमस्कार। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं आप सभी का मित्र दोस्त Rupesh Panchal और आप सभी का हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। तो मित्रों, आप सभी को मैं आज के इस video में क्या बताऊँगा, क्लास 11th half yearly exam 2023 का इंग्लिश का पेपर बताऊंगा। यानी कि बोले तो कक्षा ग्यारह, कक्षा ग्यारह और ardhvaarshik जो परीक्षा है आप सभी की अंग्रेजी विषय की, उसका क्या बताऊंगा, उसका आप सभी को पेपर बताने वाला हूँ रियल। उस पेपर के आप सभी को तीन क्वेश्चन बताऊंगा, क्योंकि भैया मेरे पास बहुत सारे ज़िले का है और मैंने तीन जो क्वेश्चन है वो कॉमन लिए है। तीन में से एक क्वेश्चन जरूर आ जाएगा। मतलब आप सभी किसी भी ज़िले से हो, ऑल ओवर ज़िले, मुझे बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे भैया कि इंदौर ज़िले का बताओ, भैया ग्वालियर का बताओ, भैया यहाँ का बताओ, छिंदवाड़ा का बताओ, भैया यहाँ पर ईटीसी बहुत सारे ज़िले का पूछ रहे थे। तो मैं यहाँ पर आपसे बता दूँ, आप किसी भी ज़िले को हो, आपके लिए ये वीडियो है। तीन में से एक प्रश्न जरूर आएगा, है ना। तो भैया एक बात तो मैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। क्यों देना चाहूँगा, क्योंकि आप सभी बहुत ज़्यादा सपोर्ट दिखा रहे हो, आप सभी की पावर बहुत ज़्यादा देख सकते हो। वीडियो जो है ना थोड़ी सी देर में 400 व्यूज़ क्रॉस कर गई थी, सैंतीस लाइक क्रॉस कर गई थी, 33 कमेंट आ गए थे। तो भैया अब भी मैं आप सभी की पावर देखना चाहूँगा कि आप सभी कितना इस वीडियो को प्यार देते हो। jeet classes से ज़्यादा व्यूज़ दिलाकर दिखा दो। किससे, जीत, jeet classes देखा ना, jeet classes, अगर उससे ज़्यादा व्यूज़ दिला दिया तो मैं जान जाऊँगा आप सभी की ताकत कितनी है। और भैया फिर आप सभी को इतना ज़्यादा, इतना ज़्यादा मैं इम्पोर्ट, मतलब इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट दे दूंगा, बिल्कुल आ ही जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन इस प्रकार से आएगा, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर क्वेश्चन इस प्रकार से आएगा, write the central idea of of poem. Poem कौन सी आएगी, मान के चलिए पोएम ये भी आ सकती है फोटोग्राफ, पोएम ये भी आ सकती है द लेबर्नम टॉप, पोएम ये भी आ सकती है voice of the rain, poem ये भी आ सकती है चिल्डहुड। बस चार ही आप सभी के सिलेबस में, पेपर में भी, पेपर भी देख लीजिएगा, देख लिया, ठीक है। लेकिन मैं आप सभी को बता दूं, लेकिन मैं आप सभी को बता दूं, आप सभी को ऑप्शन में दो मिलेंगी, यानी कि एक तो मिलेगी आपको मेन क्वेश्चन में, मेन क्वेश्चन में, और एक मिलेगी आप सभी को और करके, यानी कि अथवा वाले क्वेश्चन में। तो मैं आप सभी को चारों चारों याद नहीं करवाऊंगा, मैं आप सभी को सिर्फ तीन ही याद करवाऊंगा। देखिए मान के चलिए या तो ये आ गई और ये आ गई, ये दोनों आ सकती है, या फिर ये आ जाएगी या ये आ जाएगी, ये दोनों आ सकती है, या फिर ये आ जाएगी और ये आ जाएगी, ये दोनों आ सकती है, या फिर ये और ये, ये दोनों आ जाएगी, या फिर ये और ये दोनों आ जाएगी, या फिर ये ये आ जाएगी, या फिर ये और ये आ जाएगी, है ना। इस प्रकार से मतलब दोनों दो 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 आ सकती है, नहीं आ सकती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसकी मैं आप सभी को ट्रिक नहीं बताने वाला हूँ, महा ट्रिक बताने वाला हूँ। यहीं पर आप सभी को क्या करवा दूंगा, याद करवा दूंगा यहीं पर, ठीक है, लाइव आप सभी के सामने। सबसे पहले आप सभी अपनी पावर दिखाओ, लाइक कर दो और शेयर कर दो। कितने मित्रों में शेयर करोगे? दस से दस से भैया कितने, दस से उन्नीस बीस मित्रों में शेयर कर दो इसको, और ऐसे मित्रों को शेयर करो जो देखेंगे ही देखेंगे अपनी क्लास के, ठीक है, चाहे उनके फ़ोन में चलाओ। अब चलिए सबसे पहले सीखते हैं अ फोटोग्राफ। मान के चलिए अ फोटोग्राफ का लिखना है तो फिर क्या, फिर आप सभी को सिर्फ राइटर का नाम याद रखना है, राइटर है शेली टोजन। तो फिर आप सभी को इस प्रकार से लिखना है, एक लाइन ये लिख दो कि central idea of the poem, ये सभी में लिखना है। उसके बाद नीचे ये भी सभी में लिखना है। मान के चलिए इसको छोड़ दो एक तो अभी, वो इसको छोड़ दो, ये ट्रिक है, इसको छोड़ दो। फिर ये लाइन सभी में लिख सकते हो कि the poem is a very famous poem of, और फिर क्या लिखना है, फिर यहाँ पर जिस भी पोएम का लिख रहे हो उसका नाम लिखो, उसका लेखक का नाम ये यहाँ पर लिख दो। जैसे कि हम फोटोग्राफ का लिख रहे हैं तो यहाँ पर लिख दिया अ फोटोग्राफ, उसके लेखक या राइटर का नाम है शेली टोल्जन, ठीक है, तो हमने शेली टोल्जन लिख दिया। तो हमारा बन गया the poem a photograph is a very famous poem of Shelley Toulson, ठीक है, शेली टोल्जन। अब बात करते हैं आगे की कि भैया इस पोएम में है क्या। तो देखिए in this poem the the poets tell, यानी कि जो पोएट्स यानी जो लेखक है वो बात कर रहा है about the their stage of her mother life, यानी कि उसकी जो माताजी थी उनके लाइफ की तीन चरणों की, तीन पक्ष की बातें कर रहा है। तो देखिए इन द फर्स्ट स्टेज यानी पहला पक्ष, पहला पक्ष के बारे में वो क्या बोलता है कि the photograph, the photograph photo में, फोटो में शोस यानी दिखाई दे रही है, है ना, है ना, दिखाई दे रहा है कि हिज मदर, उसकी माँ, इंजॉय अ हॉलीडे यानी कि इंजॉय यानी कि मना रही है ऑन अ बीच, बीच यानी कि छुट्टी, विथ हिज कज़न, उसकी उनकी कज़न के साथ। कज़न कौन थे? एक तो Dolly and Betty. She was, she was, she was, she was, she was year old third time, यानी कि जो टाइम था ये क्या था, ओल्ड टाइम था, है ना, ये एक टाइम कैसा था, ओल्ड टाइम था। बस आप इतना ही लिख दोगे, बस यहीं तक, यहीं तक, तब में आपको नंबर मिल जाएगा। अगर आप एक और स्टेज लिखना चाहते हो तो लिख देना कि in the second stage. Second stage में क्या होता है, टेक्स अस ट्वेंटी और thirty year later this stage shows shows that mother, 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 mother क्या, long, longing at her cousin were dressed in the picture at, picture at a beach, ठीक है, पिक्चर एट अ बीच।
तो आप सभी ये लिख देना, ठीक है। अब चलिए अगली देख लेते हैं। अगली है अपनी द लेबर्नम टॉप। ये तो और ज़्यादा सरल है, तो इसको देखे बिना तो जाएगा मत, है ना। हो सकता है वो नहीं आई, ये आ जाए तो फिर ठीक है। अब देखिए central idea of the poem, यानी कि इस पोएम का सेंट्रल आइडिया है। ये लाइन तो आपसे को बताई कैसे क्या होगा, तो इस प्रकार से बन जाएगा this poem the Laburnum Top is written by a famous poet Ted Hughes, ठीक है। टेड हग्स ने इसे लिखा है, प्रसिद्ध लेखक ने। अब देखिए the poem describe a mutual relationship, यानी कि इस पोएम में क्या हुआ है, वर्णन हुआ है रिलेशनशिप, संबंध के बारे में, बिटवीन यानी के बीच, किसके बीच, यहाँ पर इसका आगे जो भी लिखा है उसके बीच। अ लेबर्नम ट्री यानी कि एक बड़े पेड़, एंड अ गोल्डफिंच बर्ड यानी कि एक पक्षी के बीच में, ठीक है। अब देखिए the laburnum tree is alone and silent, यानी कि जो लेबर्नम ट्री था ये एक तो अलोन यानी अकेला था और एक साइलेंट यानी कि चुपचाप था। अब क्यों था, क्योंकि देखिए नीचे देखिए, बिकॉज इट्स लीव्स यानी कि क्योंकि उसकी जो पत्तियां थी इज टर्नड, टर्नड यानी कि हो गई थी, कैसी हो गई थी, येलो, येलो यानी कि पीली यानी कि रूखी सूखी, एंड नो बर्ड सिटिंग यानी कि कोई बर्ड उस पर बैठता नहीं, है ना, ऑन इट यानी कि उस पर बैठता नहीं, इसलिए क्या था वो, वो जो पेड़ था वो साइलेंट था। But, but in the month of September यानी कि सितंबर के मंथ में क्या हुआ ना, क्या हुआ सितंबर के मंथ की कहानी, सडनली यानी कि एकदम से, suddenly a goldfinch sits on its यानी कि जो गोल्ड फिंच था वो एकदम से बैठ गया आकर के, and more all branches of the laburnum tree यानी कि जो लेबर्नम ट्री थी उसकी जो ऑल ब्रांचेस थी, जो भी शाखाएं थी, उन सभी में मंडराने लगे। कौन, गोल्ड फिंच, ठीक है। तो अगर आप यहाँ तक भी लिख दोगे तब भी आप सभी को तीन नंबर आराम से मिल जाएंगे, इसलिए आगे तक याद करने का कोई मतलब नहीं है। आगे बढ़ते हैं, मान के चलिए दोनों नहीं आई, है ना, दोनों नहीं आई, कोई और, और तीसरी आ गई तो फिर क्या करोगे, तो इसके लिए ये याद कर लो बस, आखिरी आखिरी है कि the voice of the rain. अगर आप किताबों में देखेंगे ना तो बहुत ज़्यादा कठिन मिलेगी। अब देखिए द वॉइस ऑफ रेन में कैसे लिखेंगे, ये तो पता ही है, central idea of the poem. और फिर this poem, this poem the voice of the rain is written by a famous poet. Famous poet कौन, किसने लिखा था, वोल्फ विल्टमैन ने, वोल्फ विल्टमैन ने। आप चाहो तो साम दाम दंड भेद अगर अपनाओ तो भैया इनका जो नाम है, लेखक का नाम, वो अपने हस्त में लिख करके लिख ले जा सकते हो, जो भी कर सकते हो कर लेना, ठीक है। साम दाम दंड भेद अपना सकते हो, ठीक है। अगला देखिए, इन दिस पोएम यानी इस पोएम में डिस्क्राइब इन वर्णन है कन्वर्सेशन यानी कि बातचीत, बातचीत का वर्णन है बिटवीन यानी के बीच, poet and the voice of the rain, poet और बारिश के बीच, ठीक है ना। अब देखिए in this poem the poet ask rain who it is, यानी कि इस पोएम में जो पोएट था वो आस्क यानी कि पूछता है रेन से कि हु इट इज़ यानी कि तुम कौन हो। तो देखिए देन यानी कि जब, द रेन टेल, बारिश बोलती है, क्या बोलती है, it self the, it self the, it self the poem of the earth, यानी कि ये क्या है, अर्थ की जो है, अर्थ की जो है पोएम है, अर्थ की जो पोएम है, है ना। Is, is the poem, is the poem gives happiness to the man, जो कि क्या करती है, जो कि हम मनुष्यों को क्या देती है, प्रसन्नता देती है, ठीक है। तो इसमें सिर्फ इतना ही लिख दोगे तब भी आपको तीन नंबर मिल जाएंगे। और इस video में मैंने तीन प्रश्न बताए, तीन में से एक आना तय है। अब मैं आप सभी के देखना चाहूँगा आप सभी की पावर क्या है कि भाई मैंने ये बताया इसमें से आ रहे हैं, फिर भी आप पावर दिखाते हो नहीं दिखाते हो, इंतज़ार करूँगा, पावर दिखाओ, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, सब कुछ करो। जय हिंद।